राम राम साथियों, आप सभी का Swami Vivekanand Competition Centre Jhunjhunu में हार्दिक स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं अजमेर जिले के भाग थ्री की, और आज आपके सामने सबसे पहले बात कर रहे हैं सोनी जी की नसिया कि। सोनी जी की नसिया है जो आपको दिखाई दे रही है, ये जो सोनी जी की नसिया है पूरा गोल्डन कलर में आपको दिखाई दे रहा है। सोनी जी की नसिया। इस बार बात करें सोनी जी की नसिया, सोनी जी की नसिया है, यह जैन धर्म का मंदिर है। यह जैन मंदिर है, यह जैन मंदिर है, यह जैन मंदिर है। यह ऋषभदेव या आदिनाथ को, ऋषभदेव या आदिनाथ को समर्पित है। किसको समर्पित है? ऋषभदेव या आदिनाथ को समर्पित है। सोनी जी की नसिया का निर्माण की बात करें, सोनिया जी, सोनी जी की नसिया का निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण शुरुआत, इसके निर्माण की शुरुआत अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में, इसका निर्माण अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में मूलचंद सोनी ने शुरू करवाया। किसने शुरू करवाया? मूलचंद सोनी ने। मंदिर का निर्माण पूर्ण की बात करें, किसके मंदिर का निर्माण है, सोनी जी की जो नसिया है इसका निर्माण किसने पूर्ण करवाया? तो इसका निर्माण अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इसका मंदिर का निर्माण टीका टिक्कमचंद या टीका चंद, टीकमचंद सोनी ने करवाया था। टीकमचंद सोनी ने इसका क्या करवाया? निर्माण करवाया। सोनी जी की नसिया दो भागों में विभाजित है, दो भागों में विभाजित है, दो भागों में विभाजित है। एक भाग है, ये दो भागों में विभाजित है। एक भाग तो है नसिया, एक भाग कौन सा है? नसिया। और दूसरा भाग कौन सा है? तो दूसरा भाग है स्वर्ण मंदिर। दूसरा भाग कौन सा है? स्वर्ण मंदिर। दूसरा भाग कौन सा है? स्वर्ण मंदिर। तो देखें, सोनी जी की जो नसिया है ये एक जैन धर्म का मंदिर है। ये ऋषभदेव आदिनाथ को समर्पित है। जो सोनी जी की नसिया है इसका निर्माण है अठारह में मूलचंद सोनी के द्वारा निर्माण शुरू करवाया गया था, जबकि पूर्ण का पूर्ण कार्य अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में टीकाचंद सोनी के द्वारा करवाया था। यह सोनी जी की नसिया दो भागों में विभाजित है। एक भाग तो नसिया है, दूसरा भाग इसका क्या है? स्वर्ण मंदिर है। अब बात करें इसके स्वर्ण मंदिर की, बात करें स्वर्ण मंदिर की, तो स्वर्ण मंदिर को अक्षरधाम, स्वर्ण मंदिर को अक्षरधाम भी कहा जाता है। स्वर्ण मंदिर को अक्षरधाम कहा जाता है। स्वर्ण मंदिर को क्या कहा जाता है? अक्षरधाम कहा जाता है। इस मंदिर में, इस मंदिर में 400 केजी सोने का, 400 केजी सोने या 400 केजी सोना का प्रयोग हुआ था। इस मंदिर में 400 केजी सोना का प्रयोग हुआ था। 400 केजी सोने का क्या हुआ था? प्रयोग हुआ था। स्वर्ण मंदिर एक मंजिला, स्वर्ण मंदिर एक मंजिला मंदिर है, एक मंजिला मंदिर है। क्या है? एक मंजिला मंदिर है जो लाल रंग से, जो लाल रंग से निर्मित है, जो लाल रंग से क्या है? निर्मित है। सोनी जी की नसिया को लाल मंदिर लाल मंदिर कहा जाता है, लाल मंदिर कहा जाता है। देखो एक बार दोबारा देखें, सोनी जी की जो नसिया है ये जैन धर्म को समर्पित है, ऋषभ देव आदिनाथ को समर्पित है। इसका निर्माण अठारह में मूलचंद सोनी ने करवाया, पूर्ण अठारह में टीकाचंद सोनी ने करवाया। ये दो भागों में विभाजित थी, एक तो नसिया और एक स्वर्ण मंदिर। स्वर्ण मंदिर की बात करें तो इसे अक्षरधाम कहा जाता है। इस मंदिर में 400 केजी सोने का उपयोग किया गया, अर्थात चार क्विंटल सोने का प्रयोग भी किया गया था। यह एक मंजिला मंदिर है जो लाल रंग से निर्मित है, इसीलिए इसे सोनी जी की नसिया को लाल मंदिर भी कहा जाता है। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा होगा अगला मंदिर सावित्री माता का मंदिर। जो ये सावित्री माता का मंदिर है, बात करें सावित्री माता मंदिर, सावित्री माता मंदिर कहाँ स्थित है? पुष्कर अजमेर में स्थित है। सावित्री माता मंदिर कहाँ है? पुष्कर अजमेर में स्थित है सावित्री माता मंदिर। और सावित्री माता मंदिर, यह मंदिर रत्नागिरी, यह मंदिर रत्नागिरी पहाड़ी पर, यह मंदिर रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। रत्नागिरी पहाड़ी पर क्या है? स्थित है। रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। और बात करें इस मंदिर में, इस मंदिर में पुरुषों का प्रवेश निषेध है। पुरुषों का प्रवेश क्या है? निषेध है। इस माता के मंदिर पर राजस्थान का, इस पहाड़ी रत्नागिरी पहाड़ी पर राजस्थान का तीसरा रोपवे स्थापित है।
हुआ था। तीसरा रोपवे स्थापित हुआ था। कौन सा रोपवे स्थापित हुआ? तीसरा रोपवे। तो अब बात करें, देखो सावित्री माता का, जो सावित्री माता का मंदिर है ये कहाँ स्थित है? सावित्री माता का मंदिर है तो सावित्री माता का मंदिर है पुष्कर अजमेर में स्थित है। यह मंदिर रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। इस मंदिर में पुरुषों का प्रवेश निषेध है। राजस्थान का तीसरा रोपवे भी स्थापित है। सावित्री माता का मेला, सावित्री माता का मेला भाद्रपद, भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को। सावित्री माता का मेला कब आयोजित होता है? भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को सावित्री माता का मेले का आयोजन किया जाता है। उसके बाद बात करें वराह मंदिर, बात करते हैं वराह मंदिर। वराह मंदिर कि वराह मंदिर का निर्माण, वराह मंदिर का निर्माण, वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो वराह मंदिर का निर्माण करवाया अर्णोराज चौहान ने। वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? अर्णोराज चौहान ने वराह मंदिर का निर्माण करवाया। वराह मंदिर को, वराह मंदिर को किसने तुड़वाया? अगर तुड़वाने की बात करें तो इसको जहांगीर ने तुड़वाया था। किसने तुड़वाया? जहांगीर ने इस मंदिर को तुड़वा दिया था। वराह मंदिर का पुनर्निर्माण, वराह मंदिर का पुनर्निर्माण, तो वराह मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था शक्ति सिंह ने। किसने करवाया था? वराह मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था शक्ति सिंह ने। और शक्ति सिंह है ये किसका भाई था? महाराणा प्रताप का भाई था। महाराणा प्रताप का क्या था ये शक्ति सिंह है? भाई था। तो वराह मंदिर है, वराह मंदिर भी कहाँ स्थित है? वराह मंदिर पुष्कर अजमेर में स्थित है। वराह मंदिर कहाँ है? पुष्कर अजमेर में स्थित है वराह मंदिर। वराह मंदिर का निर्माण किस व्यक्ति ने करवाया? अर्णोराज चौहान ने वराह मंदिर का निर्माण करवाया। वराह मंदिर को तुड़वाने का कार्य किस व्यक्ति के द्वारा करवाया गया? जहांगीर के द्वारा। वराह मंदिर का पुनर्निर्माण किस व्यक्ति ने करवाया था? तो शक्ति सिंह ने। और शक्ति सिंह किसका भाई था? महाराणा प्रताप का भाई था।
आगे आपको दिखाई दे रहा है रंगनाथ जी का मंदिर कि राजस्थान के में एक मंदिर भी, रंगनाथ जी का मंदिर कौन से जिले में है? रंगनाथ जी का मंदिर अजमेर जिले में स्थित है। रंगनाथ जी का जो आपको मंदिर है, मंदिर दिखाई दे रहा है कौन से जिले में है? अजमेर जिले में। अब बात करते हैं रंगनाथ जी की। रंगनाथ जी मंदिर, रंगनाथ जी मंदिर है कि रंगनाथ जी मंदिर है ये दक्षिण, रंगनाथ जी मंदिर है दक्षिण भारत की, दक्षिणी भारत की द्रविड़ शैली में निर्मित है। यह मंदिर कौन सी शैली में निर्मित है? दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली में यह मंदिर है। इस मंदिर का पुजारी, इस मंदिर का पुजारी भी कौन होता है? द्रविड़ ब्राह्मण होता है। इसका पुजारी भी कौन होता है? द्रविड़ ब्राह्मण इसका पुजारी होता है। और बात करें रंगनाथ जी के मंदिर की, तो रंगनाथ मंदिर गोमुख है, गोमुख शैली में रंगनाथ जी मन, रंगनाथ मंदिर गोमुख शैली में निर्मित है। कौन सी शैली में निर्मित है? गोमुख शैली में निर्मित है। रंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण कि रंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण है, रंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण आठ अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में सेठ पूर्णमल ने करवाया था। किसने करवाया? सेठ पूर्णमल सिंह ने करवाया था। रंगनाथ जी का मंदिर है भगवान है विष्णु को समर्पित है। रंगनाथ जी का मंदिर है ये दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली में निर्मित है। इसका पुजारी द्रविड़ ब्राह्मण होता है। ये गोमुख शैली में निर्मित है। इसका निर्माण अठारह ईस्वी में सेठ पूर्णमल ने करवाया था। यह भगवान विष्णु को समर्पित है रंगनाथ जी का मंदिर। तो दोबारा देख लेंगे एक बार, रंगनाथ जी का मंदिर है, ये कौन सी शैली में? द्रविड़ भारत की शैली में निर्मित है रंगनाथ जी का मंदिर। इसका पुजारी द्रविड़ ब्राह्मण होता है और गोमुख शैली में निर्मित है ये मंदिर। और निर्माण 834 ईस्वी में सेठ पूर्णमल के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था और भगवान विष्णु को क्या है ये समर्पित है। उसके बाद बात करें और अगले मंदिर की तो नवग्रह मंदिर। नवग्रह मंदिर बात करें नवग्रह मंदिर की कि नवग्रह मंदिर कहाँ स्थित है, तो नवग्रह मंदिर है किशनगढ़। नवग्रह मंदिर है किशनगढ़ अजमेर में। नवग्रह मंदिर कहाँ स्थित है? किशनगढ़ अजमेर में नवग्रह मंदिर स्थित है। नवग्रह मंदिर राजस्थान का एकमात्र, राजस्थान का एकमात्र मंदिर है, राजस्थान का एकमात्र मंदिर है। नवग्रह मंदिर में नौ ग्रहों की प्रतिमा स्थापित है। नौ ग्रहों की प्रतिमा स्थापित है। नवग्रह मंदिर कहाँ स्थित है? किशनगढ़ अजमेर में नवग्रह मंदिर स्थित है। राजस्थान का एकमात्र मंदिर है ये नवग्रह मंदिर है। और नौ ग्रहों की प्रतिमा कहाँ स्थापित है? तो किशनगढ़ में स्थापित है नौ ग्रहों की प्रतिमा। और उसके बाद और आगे बात करें अगली बात, तो कांचरिया संप्रदाय का एक मंदिर है जिसमें आपको दिखाई दे रहा है राधा और कृष्ण की प्रतिमा दिखाई दे रही है। तो बात करते हैं ये मंदिर की, तो ये कांचरिया मंदिर है। कौन सा मंदिर है? कांचरिया मंदिर। अब बात करें कांचरिया मंदिर की, तो यहां राधा कृष्ण, यहां राधा, यह राधा कृष्ण की पूजा की जाती है। यहां राधा कृष्ण की पूजा की जाती है। यहां किसकी पूजा होती है? राधा कृष्ण की पूजा होती है। यह मंदिर है यह मंदिर है निम्बारक संप्रदाय। इस मंदिर में, सॉरी यह मंदिर नहीं, इस मंदिर में, इस मंदिर में निम्बारक संप्रदाय पद्धति से, निम्बारक संप्रदाय पद्धति से पूजा होती है। निम्बारक संप्रदाय से क्या हो, पद्धति से क्या होती है? पूजा। काचरिया मंदिर है ये, इसमें राधा कृष्ण की क्या की जाती है? पूजा की जाती है। इस मंदिर में निम्बारक संप्रदाय की पद्धति, जो निम्बारक संप्रदाय है ये सलेमाबाद अजमेर में स्थित है। और ये काचरिया मंदिर भी कहाँ स्थित है? सलेमाबाद में ही है भाई, सलेमाबाद अजमेर में स्थित है। और यहाँ किसकी पूजा की जा रही है? राधा कृष्ण की पूजा की जाती है। और इस मंदिर को, इस मंदिर में जो पूजा की जाती है वो निम्बारक पद्धति से की जाती है। अब आपको ब्रह्मा जी का मंदिर और पुष्कर झील भी दिखाई दे रही है। बात करें पुष्कर झील की, पुष्कर झील राजस्थान की पवित्र झील है। राजस्थान की पवित्र झील है। इस झील के किनारे, इस झील के किनारे बावन घाट है। इस झील के किनारे बावन घाट स्थित हैं। इस झील में सफाई का कार्य कनाडा देश के सहयोग से किया जाता है। कनाडा देश के सहयोग से किया जाता है। इसी झील के किनारे, इसी झील के किनारे कार्तिक पूर्णिमा को, कार्तिक पूर्णिमा को मेले का आयोजन होता है। पुष्कर के अन्य नाम की बात करें, पुष्कर के अन्य नाम, पुष्कर के अन्य नामों की बात करें तो पुष्कर को सौ मंदिरों का शहर कहा जाता है। पुष्कर को सौ मंदिरों का शहर कहा जाता है। पुष्कर को सौ मंदिरों का शहर कहा जाता है। उसके अलावा पुष्कर को और बात करें तो पुष्कर को, चलो यहां लिख देते हैं, पुष्कर के अन्य नाम, इसे सौ, पुष्कर के अन्य नामों में बात करें तो इसे सौ मंदिरों की, सौ मंदिरों की नगरी कहा जाता है। इसे कोकर्ण तीर्थ कहा जाता है। इसे तीर्थराज कहा जाता है। इसे ही तीर्थों का, इसे ही तीर्थों का क्या कहा जाता है? मामा कहा जाता है। तीर्थों का क्या कहा जाता है? मामा भी कहा जाता है। जो पुष्कर झील है राजस्थान की सबसे पवित्र झील है। इस झील के किनारे कुल बावन घाट स्थित हैं। इसमें सफाई का कार्य कनाडा देश के सहयोग से होता है और इस झील के किनारे कार्तिक पूर्णिमा के दिन मेले का भी आयोजन होता है। पुष्कर के अन्य नाम तो पुष्कर को सौ मंदिरों की नगरी कहा जाता है, कोकण तीर्थ कहा जाता है, तीर्थराज कहा जाता है और तीर्थों का मामा कहा जाता है। उसके बाद बात करते हैं ब्रह्मा जी के मंदिर की। ब्रह्मा जी का मंदिर, तो ब्रह्मा जी के मंदिर की बात करें तो ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है ब्रह्मा जी का मंदिर। ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है। और ब्रह्मा जी के मंदिर का पुनः निर्माण, निर्माण के बारे में जानकारी नहीं मिलती है, पुनः निर्माण के बारे में जानकारी मिलती है। पुनः निर्माण किसने करवाया था? तो इसका पुनः निर्माण करवाया था गोकुल चंद पारिक ने। गोकुल चंद, गोकुल चंद पारिक ने इसका क्या करवाया था? निर्माण करवाया था वराह मंदिर का। यहां पर है ब्रह्मा जी की विधिवत रूप से पूजा की जाती है। ब्रह्मा जी को सृष्टि का रचयिता माना भी जाता है। ब्रह्मा जी के राजस्थान में अन्य मंदिर है। ब्रह्मा जी के राजस्थान में अन्य मंदिरों की बात करें तो एक मंदिर तो छींच बांसवाड़ा में। उसके बाद बात करें एक मंदिर है आसोतरा, आसोतरा बाड़मेर में एक मंदिर है आसोतरा बाड़मेर में। ब्रह्मा जी के सर्वाधिक मंदिर है, ब्रह्मा जी के ब्रह्मा जी के सर्वाधिक मंदिर है सिरोही जिले में है। ब्रह्मा जी के सर्वाधिक मंदिर कहाँ स्थित है? सिरोही जिले में। तो ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ है बना हुआ है? पुष्कर अजमेर में है। इसका पुनर्निर्माण किसने करवाया था? तो इसका पुनर्निर्माण करवाया था गोकुल चंद पारिक के द्वारा इसका पुनर्निर्माण करवाया गया था। ब्रह्मा जी की यहाँ पर विधिवत रूप से पूजा की जाती है। और इसके अन्य मंदिर की बात करें तो छींच बांसवाड़ा में भी इसका एक मंदिर बना हुआ है और आसोतरा बाड़मेर में भी इसका मंदिर है। लेकिन ब्रह्मा जी के सर्वाधिक मंदिर कौन से जिले में है? सिरोही जिले में ब्रह्मा जी के सर्वाधिक मंदिर है। उसके बाद बात करें एक झील और भी है पुष्कर झील के अलावा, गेंदो लावा लाव गेंदोलाव झील। और यह झील भी कौन से जिले में है? अजमेर जिले में स्थित है। गेंदोलाव झील कौन से जिले में स्थित है? अजमेर जिले में स्थित है। इस झील के किनारे, इस झील के किनारे, इस झील के किनारे एक महल बना हुआ है। इस झील के किनारे फूल महल स्थित है। इस झील के किनारे फूल महल स्थित है। इस झील के किनारे कौन सा महल स्थित है? फूल महल स्थित है। इस झील के किनारे फूल महल स्थित है। उसके बाद बात करें किशनगढ़ की, उसके बाद बात करें किशनगढ़ की।
किशनगढ़ कि किशनगढ़ शहर की स्थापना, किशनगढ़ शहर की स्थापना 1609 ईस्वी में किशन सिंह के द्वारा की गई। 1609 ईस्वी में किसके द्वारा की गई? किशन सिंह के द्वारा की गई थी। उसके बाद बात करें तो किशनगढ़ रियासत में राठौड़ वंश ने शासन किया है। किशनगढ़ एक रियासत भी हुआ करती थी। किशनगढ़ में राठौड़ वंश, राठौड़ राजवंश ने राठौड़ राजवंश ने राठौड़ राजवंश ने शासन किया है। राठौड़ राजवंश ने क्या किया? शासन किया। उसके अलावा बात करें, किशनगढ़ रियासत को तोप सलामी का अधिकार नहीं था। किशनगढ़ और शाहपुरा रियासतें ऐसी रियासतें थी जिन्हें रियासतों को तोप सलामी का अधिकार तो था, लेकिन ठिकानों को तोप सलामी का अधिकार नहीं था। जबकि राजस्थान की दो रियासतों को भी तोप सलामी का क्या नहीं था, अधिकार नहीं था। एक तो शाहपुरा रियासत थी और दूसरी किशनगढ़ रियासत थी। तो किशनगढ़ रियासत को तोप तोप सलामी का अधिकार नहीं था, तोप सलामी का अधिकार नहीं था। किशनगढ़ में राजस्थान का, राजस्थान में सॉरी राजस्थान में हैंड लूम, राजस्थान में हैंडलूम का सबसे बड़ा, हैंडलूम का सबसे बड़ा केंद्र है। हैंडलूम का सबसे बड़ा क्या है? केंद्र है। उसके अलावा बात और करें तो एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी भी कहां स्थित है? किशनगढ़ में। एशिया की एशिया की सबसे एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी, और यह भी कहां स्थित है? किशनगढ़ में स्थित है। तो देखें एक बार, गंदेलावा झील कहां स्थित है? गंदोलावा सॉरी गंदोलावा झील कहां स्थित है? अजमेर में स्थित है। इस झील के किनारे फूल महल स्थित है। उसके बाद बात करें किशनगढ़ की, तो किशनगढ़ की स्थापना 1609 ईस्वी में किशन सिंह के द्वारा स्थापना की गई थी। राठौड़ राजवंश ने यहाँ पर शासन किया है।
किशनगढ़ रियासत को तोप सलामी का अधिकार नहीं था। राजस्थान में हैंडलूम का सबसे बड़ा केंद्र किशनगढ़ है। एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी भी कहाँ स्थित है? किशनगढ़ है। और उसके बाद बात करें किशनगढ़ चित्र शैली की, चितन किशनगढ़ चित्र शैली। अब बात करते हैं किशनगढ़ चित्र शैली कौन से जिले में? अजमेर जिला पढ़ रहे हैं तो अजमेर में ही है। अब बात करें इस यहाँ का प्रमुख चित्र, किशनगढ़ चित्र शैली का प्रमुख है चित्र कौन सा है? तो वो चित्र है बनी ठणी। वो कौन सा चित्र है? बनी ठणी चित्र है। उसके बाद बात करें किशनगढ़, तो किशनगढ़ चित्र शैली का स्वर्ण काल, किशनगढ़ चित्र शैली का स्वर्ण काल सावंत सिंह के शासनकाल को कहा जाता है। किसके शासनकाल को कहा जाता है? सावंत सिंह के शासनकाल को स्वर्ण युग कहा जाता है। किशनगढ़ चित्र शैली पर भारत सरकार ने, भारत सरकार ने मई उन्नीस सौ तिहत्तर को 20 पैसे की डाक टिकट जारी की, डाक टिकट है जारी की। किशनगढ़ चित्र शैली है कौन से जिले में है? अजमेर जिले में है। प्रमुख चित्र कौन सा किशनगढ़ चित्र शैली का? बनी ठणी है। किशनगढ़ चित्र शैली का स्वर्णकाल किसके काल को? तो सावंत सिंह के काल को कहा जाता है। भारत सरकार ने मई उन्नीस सौ तिहत्तर को किशनगढ़ चित्र शैली पर कितने रुपए की डाक टिकट जारी की? 20 पैसे की डाक टिकट है जारी की थी। इसके अलावा और बात करें अजमेर की, तो हरगोविंद, हरगोविंद खुराना का संबंध है, हरगोविंद खुराना का संबंध अजमेर से था। हरगोविंद खुराना का संबंध कहां से था? अजमेर से था। विज्ञान के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में इसे क्या मिला? नोबेल पुरस्कार।
विज्ञान के क्षेत्र में क्या मिला? नोबेल पुरस्कार मिला। उसके अलावा और बात करें तो पृथ्वी पृथ्वी राज चौहान, सम्राट पृथ्वीराज चौहान है राजकीय राजकीय महाविद्यालय राजकीय महाविद्यालय कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है। कि पृथ्वीराज, सम्राट पृथ्वीराज, चलो सम्राट और लगा देते हैं, सम्राट पृथ्वी सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय कौन से जिले में? अजमेर जिले में है। राजस्थान का प्राचीन राजस्थान का प्राचीन महाविद्यालय है, राजस्थान का प्राचीन महाविद्यालय है। उसके बाद और बात करें तो दयानंद दयानंद सरस्वती दयानंद सरस्वती महाविद्यालय दयानंद सरस्वती महाविद्यालय भी कहाँ स्थित है? अजमेर में है। कहाँ है? अजमेर में स्थित है। अब बात करते हैं राजस्थान में अजमेर का प्रथम स्थान। राजस्थान का अजमेर में प्रथम स्थान कि राजस्थान में अजमेर का प्रथम स्थान किन किन में प्रथम स्थान है? तो राजस्थान का प्रथम है, राजस्थान का प्रथम हाईटेक डाकघर पुष्कर में स्थित है। राजस्थान का प्रथम हाईटेक डाकघर कहाँ स्थित है? पुष्कर में स्थित है।
उसके बाद बात करें राजस्थान की पुष्प मंडी, ये भी गना हेड़ा, गना हेड़ा पुष्कर अजमेर में स्थित है। गना हेड़ा पुष्कर अजमेर में स्थित है। राजस्थान की प्रथम आयुर्वेद, राजस्थान की प्रथम आयुर्वेदिक, राजस्थान की प्रथम आयुर्वेदिक औषधिशाला, औषधि प्रयोगशाला, औषधि प्रयोगशाला की औषधि प्रयोगशाला कहाँ है? राजस्थान की प्रथम आयुर्वेदिक औषधि प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो अजमेर में ही स्थित है। उसके अलावा और बात करें राजस्थान की, राजस्थान की प्रथम, राजस्थान की प्रथम हाई सिक्योरिटी जेल है, हाई सिक्योरिटी जेल तो वो भी राजस्थान में ही है, घुंघरू घाटी, घुंघरू घाटी अजमेर में। और बात करें तो राजस्थान का, राजस्थान का प्रथम सिस्मोग्राफ, राजस्थान का प्रथम सिस्मोग्राफ है भी अजमेर में स्थापित है। राजस्थान का प्रथम सिस्मोग्राफ कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है। राजस्थान का, राजस्थान की, राजस्थान की प्रथम मिशनरी स्कूल, राजस्थान की प्रथम मिशनरी स्कूल भी कहाँ स्थित है? अजमेर में स्थित है। क्या पढ़ रहे हैं? राजस्थान का अजमेर में, राजस्थान अजमेर का राजस्थान में प्रथम स्थान, सॉरी अजमेर का राजस्थान में प्रथम स्थान। राजस्थान का प्रथम हाईटेक डाकघर पुष्कर अजमेर में स्थित है। राजस्थान की प्रथम राजस्थान की पुष्प मंडी भी गनाहेड़ा पुष्कर में स्थित है। राजस्थान की औषध राजस्थान की प्रथम आयुर्वेदिक औषधालय औषधि प्रयोगशाला भी पुष्कर में सॉरी अजमेर में स्थित है। राजस्थान की प्रथम हाई सिक्योरिटी जेल घुंघरू घाटी अजमेर में है। राजस्थान का प्रथम सिस्मोग्राफ संयंत्र कहाँ स्थापित है? अजमेर में है। राजस्थान की प्रथम मिशनरी स्कूल कहाँ है? ये भी अजमेर में है। अब बात करें और आगे तो अब फिर अगले सेशन में मिलते हैं साथियों, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।